गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Ranjan Saxena, associate professor mathematics. आज मैं आपको डायनामिक्स में रेक्टिलिनियर मोशन, सरल आवर्त गति, सरल रेखीय गति पर लेक्चर दूंगा। अब तक आपने जो सरल रेखीय गति पढ़ी है उसमें त्वरण एक समान रहता था, लेकिन यहाँ हम कण की ऐसी सरल रेखीय गति का अध्ययन करेंगे जिसमें त्वरण परिवर्तनशील रहता है। जब त्वरण परिवर्तनशील होगा तो वो x, v या t यानी दूरी, वेग या समय में किसी एक का या एक से अधिक चरों का फलन होगा। इसीलिए इस प्रकार की गति को हम परिवर्तनशील त्वरण के अधीन गति कहते हैं। और हम जानते हैं कि बल जो होता है वो मास इंटू एक्सेलरेशन यानी द्रव्यमान इंटू त्वरण होता है। तो हम इस प्रकार की गति को परिवर्तनशील बल के अधीन गति भी कह सकते हैं। इस अध्याय में हम कई प्रकार की सरल रेखीय गति परिवर्तनशील बल के अधीन जो होगी उसका अध्ययन करेंगे। उसमें सबसे पहली और सबसे फंडामेंटल है सरल आवर्त गति यानी सिंपल हार्मोनिक मोशन। सबसे पहले इसकी परिभाषा क्या होती है ये समझना बहुत आवश्यक है। इसकी परिभाषा है कि जब कोई भी कण एक सरल रेखा में इस प्रकार से गति करे कि उसका त्वरण रेखा पर स्थित एक स्थिर बिंदु से कण की दूरी के समानुपाती रहता हो और वो त्वरण हमेशा या वो गति हमेशा उस स्थिर बिंदु की ओर दिष्ट हो, डायरेक्टेड हो, तब हम कहते हैं कि इस प्रकार की गति सिंपल हार्मोनिक मोशन कहलाती है। और सरल रेखा में जो स्थिर बिंदु है उसको गति का केंद्र या बल का केंद्र, सेंटर ऑफ फोर्स या सेंटर ऑफ मोशन कहा जाता है। अब आप चित्र देख रहे हैं जिसमें एक सरल रेखा है ए ओ ए डैश। तो हम सबसे पहले सिंपल हार्मोनिक मोशन की गति समीकरण यानी मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन बनाने का प्रयास करते हैं। तो ए बिंदु जो है और ए डैश बिंदु है, ये दोनों आदि बिंदु हैं और ओ जो है वो मध्यस्थ स्थित स्थिर बिंदु इसको हम लेते हैं। मान लेते हैं गति के दौरान टी समय पर कण पी बिंदु पर पहुंच जाता है और ओ से पी की दूरी स्मॉल एक्स है।
अब सिंपल हार्मोनिक मोशन की परिभाषा कहती है कि किसी भी समय यानी P पर कण का जो त्वरण होगा वो दूरी के समानुपाती होगा और क्योंकि उसकी दिशा सदैव O की ओर रहती है, इसलिए इस त्वरण को नेगेटिव लेना होगा, यानी x double dot will be proportional to minus x. अब प्रोपोर्शनलिटी को हटाना है तो हम एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी यूज़ कर रहे हैं म्यू, तो ये इक्वेशन बनती है x double dot is equal to minus mu x. ये कहलाती है सरल आवर्त गति की गति समीकरण, यानी equation of motion of simple harmonic motion. X double dot यानी d two x by d t square को हम v d v by d x भी लिख सकते हैं, यानी v d v by d x बराबर माइनस म्यू एक्स। अब हम चरों को पृथक कर लेते हैं और इसको इंटीग्रेट करते हैं, यानी v के पद लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं और x के पद राइट हैंड साइड में और इंटीग्रेशन कर देते हैं, तो हमको प्राप्त होता है v square is equal to minus mu x square plus c one. यहाँ c one constant of integration है। कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन की वैल्यू सदैव इनिशियल कंडीशन से निकाली जाती है, तो हमने यहाँ लिया है कि कण ए से गति आरंभ कर रहा है और ओ की तरफ वो आ रहा है, तो ए पर हम constant of integration C one की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। ए पर हम देखते हैं कि समय जो है वो टी ज़ीरो होगा, एक्स जो है वो ए के बराबर होगा, और क्योंकि गति ए से आरंभ हो रही है इसलिए वहाँ पर वेग यानी we zero होगा। इन सभी वैल्यूज़ को आप उपरोक्त समीकरण में रखेंगे तो आपको सी वन की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। उस वैल्यू से जो हमको फाइनल इक्वेशन मिलती है वो है v square is equal to mu a square minus x square. ये बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है क्योंकि ये आपको वेग और दूरी में रिलेशन दे रही है, यानी किसी भी दूरी x पर आप वेग निकाल सकते हैं कण का, और यदि आपको वेग मालूम है v तो आप दूरी x को प्राप्त कर सकते हैं। अब यहाँ पर दो केसेस उत्पन्न होते हैं। पहला केस जब कण A से O की ओर गति आरंभ कर रहा है विरामावस्था से, और दूसरा हम O पर विरामावस्था लेकर O से A की ओर गति की विवेचना करेंगे। तो पहला केस मैं ले रहा हूँ जिसमें कण ए से विरामावस्था से शुरू होता है और ओ की तरफ आ रहा है। तो ये जो इक्वेशन v बराबर mu a square minus x square है, इसको हम फर्दर इंटीग्रेट करेंगे। तो पहले अंडर रूट लेने पर v आता है d x by d t equal to root mu root a square minus x square. यहाँ आपको वेग का साइन भी माइनस लेना होगा क्योंकि जो गति की दिशा है वो स्थिर बिंदु O की तरफ है, यानी एक्स के घटने की दिशा में गति आरंभ हो रही है, इसलिए यहाँ जैसे ऊपर हमने त्वरण को नेगेटिव लिया था, उसी तरह यहाँ वेग को भी नेगेटिव लेंगे और फिर चर पृथक करके इसको इंटीग्रेट कर देते हैं। इंटीग्रेट करने पर हमको प्राप्त होता है t is equal to one upon root mu cos inverse x by a plus c two. यहाँ सी टू पुनः कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है और जैसा कि मैंने पहले ही बताया, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन हमेशा इनिशियल कंडीशन या इनिशियल पोजीशन से ही निकाला जाता है। तो यहाँ हमारी इनिशियल पोजीशन ए है, जहाँ से हमने क्षणिक विरामावस्था की स्थिति ली थी और वहाँ से गति आरंभ की थी। तो ए पर टी ज़ीरो रहेगा, एक्स ए रहेगा और इन वैल्यूज़ को जब आप इक्वेशन में रखेंगे तो सी टू की वैल्यू ज़ीरो आ रही है। तो जो फाइनल इक्वेशन एक्स और टी के बीच में मिलती है हमको, वो है x equal to a cos root mu t. ये इक्वेशन आपको तभी यूज़ करनी है जब आप ये सुनिश्चित कर लें कि कण ए से ओ की ओर आ रहा है। ये इक्वेशन आपको एक्स और टी में एक महत्वपूर्ण संबंध देती है, जिससे आप किसी भी समय टी पर कण की ओ से दूरी एक्स प्राप्त कर सकते हैं, या आपको अगर ओ से दूरी एक्स मालूम हो तो आप समय को भी निकाल सकते हैं। दूसरा केस हम ले रहे हैं जब कण ओ बिंदु से गति आरंभ कर रहा है और वो ए की ओर जा रहा है, जहाँ ए क्षणिक विरामावस्था की स्थिति रहेगी। अब जब कण ओ से गति आरंभ कर रहा है तो ओ से दूर जाएगा, यानी ओ के एक्स के बढ़ने की दिशा में वो गति कर रहा है। तो यहाँ पर आप v को पॉजिटिव लेंगे तो v आएगा d x by d t equal to plus root mu under root a square minus x square. चर पृथक करके हम इंटीग्रेट करते हैं तो हमको प्राप्त होता है t is equal to one upon root mu sine inverse x by a plus c three. यहाँ सी थ्री पुनः कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आ गया और इसकी वैल्यू हमको फिर इनिशियल कंडीशन से ही निकालनी है। तो इस बार इनिशियल कंडीशन हमने इस केस में ली है ओ पर। तो ओ पर हम जानते हैं टी भी ज़ीरो रहेगा, एक्स भी ज़ीरो रहेगा, ये वैल्यूज़ इस इक्वेशन में रखने पर सी थ्री की वैल्यू भी ज़ीरो आ जाएगी और हमको फाइनली इक्वेशन जो कि एक्स और टी में एक संबंध है वो मिलेगी x equal to a sine root mu t. और इस इक्वेशन का आप तभी यूज़ करेंगे जब आप ये सुनिश्चित कर लें कि कण ओ से दूर जा रहा है। इस इक्वेशन का भी वही महत्व है, किसी भी समय टी पर आप x निकाल सकते हैं दूरी कण की, और अगर दूरी मालूम हो तो आप समय निकाल सकते हैं। तो ये तीनों इक्वेशन मिलके इस सिंपल हार्मोनिक मोशन की गति की गणितीय विवेचना करते हैं। अब इन इक्वेशन से हम नेचर ऑफ मोशन भी प्राप्त कर सकते हैं, यानी सिंपल हार्मोनिक मोशन के अधीन जब कोई कण गतिमान होता है तो वो किस, उसकी गति की प्रकृति कैसी होगी, ये सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले वही चित्र आप पुनः बना लीजिए, A O A dash straight line, O को बल केंद्र ले लीजिए, ए और ए डैश को आदि बिंदु ले लीजिए और किसी समय टी पर कण की पोजीशन पी ले लीजिए और ओ पी दूरी को स्मॉल एक्स ले लो।
अब पुरानी इक्वेशंस जो हमने अभी पिछले आर्टिकल में बनाई थी, उससे हम देखते हैं कि ए पर त्वरण जो है वो एक्स डबल डॉट या एफ कहें हम उसको, वो आता है माइनस म्यू ए और ये त्वरण का अधिकतम मान है। इसी तरह ए पर अगर हम वेग वाली इक्वेशन का यूज़ करें और एक्स की जगह ए रखें तो वेग ज़ीरो आता है। तो ए पर कण का वेग ज़ीरो यानी न्यूनतम मान पर रहता है। तो ए पर कण का त्वरण अधिकतम और वेग न्यूनतम रहेगा, ये आप याद रखें। अब हम ओ पर आते हैं। ओ पर हम देखते हैं कि x zero हो जाता है, x zero होने से f भी ज़ीरो हो जाता है, लेकिन वेग में जब आप x की जगह ज़ीरो रखते हैं तो उसकी वैल्यू आती है v is equal to root mu a, यानी O पर त्वरण जो है कण का वो ज़ीरो यानी न्यूनतम है और वेग जो रूट म्यू ए आ रहा है वो अधिकतम मान है। तो O पर त्वरण न्यूनतम, वेग अधिकतम, ए पर त्वरण अधिकतम, वेग न्यूनतम। ये आपको दोनों चीज़ें याद रखनी होंगी। और अब हम इस गति के प्रकृति प्राप्त करते हैं। जब कण ए से गति आरंभ करता है तो क्योंकि ओ पर आकर्षण है, वो ओ की ओर गतिमान होता है, उस समय उसका वेग अधिकतम म्यू ए रहता है और वो गति आरंभ कर देता है। We zero का मतलब है ए पर क्षणिक विराम अवस्था है। अब जब कण ए से ओ की ओर गति आरंभ करता है तो धीरे धीरे उसका वेग बढ़ने लगता है और त्वरण घटने लगता है। जैसे ही वो ओ पर पहुंचेगा उसका त्वरण शून्य हो जाएगा और वेग अधिकतम हो जाएगा। ये अधिकतम वेग कण को ओ के left hand side A dash की ओर ले जाता है और जैसे जैसे कण ओ से ए डैश की ओर गति आरंभ करता है उसका वेग धीरे धीरे घटने लगता है और उसका त्वरण बढ़ने लगता है और ए डैश पर पहुंचकर पुनः वही स्थिति बन जाती है जब त्वरण अधिकतम म्यू ए हो जाता है और वेग ज़ीरो यानी क्षणिक विरामावस्था पुनः आ जाती है। लेकिन क्योंकि ओ पर आकर्षण है इसलिए वो कण ए डैश से पुनः ओ की ओर गति तुरंत आरंभ कर देगा क्षणिक विरामावस्था के पश्चात और वापस उसका त्वरण घटने लगेगा, वेग बढ़ने लगेगा और ओ पर अधिकतम वेग प्राप्त होते ही वो वापस राइट साइड में ए की ओर गति आरंभ कर देता है। इस तरह कण ए से ए डैश के बीच में अपनी गति की पुनरावृत्ति करता है और हम इसको रिपीटेड मोशन को दोलनमयी मोशन या ऑक्सीलेटिंग मोशन कहते हैं और इस प्रकार कण ए से ए डैश के बीच में दोलनमयी हो जाता है। अब सवाल उठता है कि जब दोलनमयी हो रहा है तो दोलन काल भी निकालना होगा। तो हम देखते हैं सबसे पहले ए से ओ तक पहुंचने में उसको कितना समय लगता है। तो यदि इस समय को हम टी वन टी वन माने तो ए से ओ पर टी वन समय में वो पहुंचा है तो ओ पर एक्स को ज़ीरो रख के आप जो इक्वेशन थी एक्स और टी के बीच में संबंध वाली उसमें वैल्यू रखेंगे। एक्स को ज़ीरो रखिए, टी की जगह टी वन रखिए तो आपको टी वन प्राप्त होता है pi upon two root mu.
ये समय है ए से ओ तक पहुँचने का, जबकि एक पूरे दोलन काल का मतलब होता है ए से पुनः ए तक पहुँचने का। तो हम देखते हैं कि इस प्रकार के भाग के हमको तीन भाग और प्राप्त होंगे, ओ से ए डैश, ए डैश से ओ और ओ से पुनः ए तक। तो जब हम एक पूरे दोलन में लगा समय निकालेंगे तो वो हो जाएगा ए से ए डैश और ए डैश से पुनः ए तक पहुँचने का समय, यानी टी वन का फोर टाइम्स। तो एक दोलन में लगा कुल समय हो जाएगा फोर टी वन, जो कि आता है two pi by root mu. इसको आपको याद रखना होगा, ये फॉर्मूला है। और इस दोलन काल को सिंपल हार्मोनिक मोशन में पीरियोडिक टाइम यानी आवर्त काल कहा जाता है। इसके बाद जो डेफिनेशन आती है वो आती है आवर्ती। आवर्ती का मतलब है एक इकाई समय या एक सेकंड में दोलन, दोलनों की संख्या। इसको स्मॉल एन से व्यक्त करते हैं और ये वन अपॉन टी यानी टी का इन्वर्स लेने पर प्राप्त होता है। तो ये एन आता है root mu by two pi. ये इस सिंपल हार्मोनिक मोशन की आवृत्ति कहलाएगी। हर मोशन में म्यू का मान अलग-अलग होता है, इसलिए चाहे आप आवर्तकाल लीजिए चाहे आप आवर्ती लीजिए, ये दोनों म्यू पर ही डिपेंड करती हैं। इसके बाद हम डिफाइन करेंगे amplitude of simple harmonic motion, जो कि सरल आवर्त गति का आयाम कहलाता है। तो आयाम की डेफिनेशन है विराम अवस्था की स्थिति से बल केंद्र तक पहुँचने में जो दूरी होती है वो इस गति का आयाम कहलाता है, जो कि चित्र अनुसार आप देख सकते हैं ए से ओ तक पहुँचने, पहुँचा या तय की गई दूरी यानी स्मॉल ए, वो इस सिंपल हार्मोनिक मोशन का आयाम कहलाएगी। इसके बाद ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन दी है, जिसका चित्र में और सिंपल सा प्रूफ है, वो आप स्वयं इसको पढ़ के समझ सकते हैं। तो ये था सिंपल हार्मोनिक मोशन की डेफिनेशन और उससे रिलेटेड कुछ परिभाषाएँ तथा प्रूफ ऑफ यानी इक्वेशंस ऑफ मोशन और नेचर ऑफ मोशन। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और इस चैप्टर का बेसिक आर्टिकल है। तो इसको आप आज अच्छी तरह तैयार करेंगे और उसके बाद इसके आगे कुछ सॉल्व एग्जांपल्स दिए हुए हैं सिंपल, उनको आप समझने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम अनसॉल्व प्रॉब्लम्स और कुछ हार्डर एग्जांपल्स को डिस्कस करेंगे। Thank you.